मुझे नहीं उसके कपड़े पटे देख करके और ले जाओ बाहर ले जाओ श्राइजान को ले जाओ ले जाओ आसा को जिवर्जत की गाड़े मुछा दिया आसा कर से यहां काई देख तरी के कैद मैं रो रो कह रहे मुझे उतार दो मुझे क्या मतलब लावारीत है इस बुलेटीन के प्रस्तुत करता है बरेली के नियूरो सर्जेन डॉक्टर अमित खन्ना और एक बार फिर मदबुद्धी मैला से दुषकर्म किया बेटी पैदा हुई लेकिन बेटी को छोड़कर माँ चली गई चद गंटे के बाद बेटी भी माँ के माँ चली गई लेकिन मेडिकल कॉलिज के महिला विभाग का कारनामा सामने आया है जहां पर डॉक्टर स्वाती, डॉक्टर पिलो, डॉक्टर सरीता, प्रिती तिवारी, आरूशी, अंजनी की लापरवाई से पहले मदबुद्धी महिला की मौत हुई और बच्ची जीवित रही कुछ देर के बाद बच्ची भी दुनिया को प्यारी हो गई, हाला के मेडिकल कॉलिज के सीएवेस ने जाज करने का आशवासन दिया है और ये कहा है, कि जिसने लापरवाई करिये, बख्षा नहीं जाएगा, मेडिकल कॉलिज के सीएवेस ने ज प्राइदुहाई नहीं थाना निगोई का बनास देवी का मामला हमावक को बताते गिराम परधान किसान नेता देवेंद्र पाल सिंग और उसके साथ गिराम परधार राजा लेकर आए और साथ में आशा भी लेकर आई लेकिन इनका ये आरोप है के मिडिकल कॉलिजी महिला व भी उसने एक बच्ची को जनम दिया और बच्ची को जनम देने के बाद खुद जो थी वो बीमार हालत में थी बच्ची भी जीवित थी वो भी जीवित थी लेकिन कुछ देर के बाद महिला की मौथ हो गई और उसके बाद बच्ची की भी मौथ हो गई हाला कि बाखो भी आ बता दे डक्टर स्वाती डक्टर पिलो डक्टर सरीता प्रिति तीवारी आरूशी और अजली ड्यूटी थी घा लूम लगाया है कि ए और उनुने यह कहा है कि apa परवाई करिए ऐसे लोगों के लिए कोई भी जगा नहीं मैं जाच कर रहा हूं आपको विस्तार से आगे दिखाएंगे लेकिन आपको बता दे सबसे बड़ा दोशी कौन है वो युवक जिसका नाम है सोबरनलाल जो के वनाजदेवी गाउं के थाना निगोई कर रहने वाला है उसने महीला के साथ मदबुद्धी महिला के साथ दुष्कर्म किया और गाउंवाले ये कह रहे थे लेकिन उसके बाद मे भाग गया और परिवार के लोग जो गाउं वाले हैं पूरा गाउं उसको लेकर आया मदबुद्धी मैला को और मदबुद्धी मैला को लाने के बाद मेडिकल कॉलिज के मैला विभाग में एडमिट कर आया उसके बाद मैला विभाग के लेवर रूमें वो तडप तडप कर रह रही थी ले ओटी में डलवाया लेकिन ओटी में जब उसका सिजर हुआ अपरेशन हुआ उसके बाद मैला डाक्टरों का ये कहना था बच्ची मर गई लेकिन उसके बाद में जब लाई जा रही थी तो बच्ची जिन्दा थी और उसके बाद मदबुद्धी मैला भी जिन्दा थी कि जो लोग जिनका कोई नहीं है और इलाज के लिए मेडिकल कॉलिज में आते हैं उन पर जादा हमारा ध्यान दिया जाता है और सबसे कहना है लेकिन हमारी गैर मोजूदगी में इतना बड़ा काम हो गया इतनी लापरवाई हो गई जबके मैंने ही इस मैला को भरती कराया था हाला के सीएमेस के ये कहना है के जाज कर रहे हैं स्टाप में जो भी दोशी होगा उसके खिलाफ का रवाई होगी लेकिन सबसे पहले हम दिखाते हैं और आपको सुनवाते हैं कि जो लोग ले के आए उनका क्या कहना था देवेंदर पाल सिंग ये बताई एक मद्वद्धी महिला जो है काफी समय से आप लगे हुए उसके पीछे उसकी हेल्प करी तो मौमला क्या था और क्या पैदा हुगा उसका ये मामला की है ये लाबार इस हाल में सडके किना रहे मों को पड़ी इस कहा इन निगोई ब्लाक के गाउब बना अधिन अच्छा अच्छा हम लोगों ने सवर नंबर को डाल गया सवर नंबर लेकर इसको भेजा तो तो सवर नंबर वागन का जब तक आसा नहीं कोई जाए पर महिला नहीं जाए इस साथ में तब तरह नहीं देखेंगे और मौना हुता है नाच्छा को हमने वहाँ बुला भी लिया तक पहले साथ पर हमारे घाव की बुल्त हुआ है उसे बुलाया तो उन्हें उसी बठा लिया उगले साथ को उसे कोई वहाँ बढ़ती लेकिन कर दो मुझे क्या मतलब लावारित है अच्छा आपने आधार कार्ड बेजा आधार को वार्सप पे इनके द्वारा वार्सप किया वहाँ तब इसको स्वाइच किया है अभी अच्छा यह मतायों मदो यह कब से पड़ी रहती थी ती वहां यह तो करीब हो गए पांसा से ग अच्छा वह एक बनादेवी गाउं है उसका एक इनलोका है वह उसके इसके साथ उसकर्म किया इसको रखा भी कुछ दिन अपने घर में है वो भी थोड़ा है उसे इमन्द्धी वो भी है जिस्टर में ही लेकिन इतना रही हो कमाता खाता है और जब आज बच्चा होने अश्तापी लोगों सब गाउं वाले पूरा गाउं यह पूरा गाउं आया इसके साथ में अस्पिदाल निभी कुरा गाउं ही कि भश्ता हुआ था पूरा घृट चुछ बच्ची भी है मदबुद्धी भी है सही हालत में आप ने इतनी मेहनत करी अब डॉक्टर ने आप स और आपको बता दें के राज साड़े दस बजे तक ग्राप परदान के लावा जितने भी लोग थे नहीं गोई के वो मौजूद थे उनकी मौजूद्गी में दूनों लोग जिन्दा थे मदबुद्धी मैला भी और बेटी भी उनका ये कहना था लेकिन उसके बाद जब वो घर चले गए जाने के बाद उनके पास फोन गया के रात के तीन बजे मदबुद्धी मैला ने दम दे दिया और बच्चे ने भी कुछ देर जीने के बाद दम दे दिया हाला के आपको बाता दें इस मामले में मदबुद्धी मैला के शब्द को लेकर पोस्मार्टम के लिए भेजा गया लेकिन इसी बीच मेडिकल कॉलिज के CMS को पूरा मामला जब उनके संग्यान में पहुचा आनन फानन उन्होंने तुरन जाज कमेटी गठिक की और गठिक करने के बाद ततकाल दे दी आदेश उनका ये कहना था हम इसकी जाज करेंगे और अगर लापरवाई है तो हम करवाई करेंगे मैलावी बाग के उपर क्या कहा CMS ने क्या कहना था उनका आईए हम आपको विस्तार से सुनवाते हैं आई थी आप लोगों ने कोशिश भी करी लेकिन एक्सपायर होगी तो पूरा मामला क्या था किस तरीके से मुझे जो है एक जिगोही CSC के डाक्षा में फोन किया कि कोई आपग्यात महिला हुई है जिसकी पोड़ा सा मेंटल कंडिशन भी गड़वड लग रही है और पूरी करा फोश में नहीं है तो मैं आसाओं के साथ इसको भेले रहा हूँ तो वो फाहिला में अस्पताल में आई आसाया आई फिर उसको ऐसको डाक्टर में गड़ाने कोशिस किया लेगा पेन में हो थी मैंने का यही टिलीबीर होगा क्योंकि आग्याद में कोई साथ नहीं होता इसलिए मैंने तर्शंट पे जिचर पढ़ दिये थे इसके बाद उसको अप्रीशन भी किया गया। लेकिं दुरवाब यह ए है कि इस महिदा को हम लोग को है आप्रीशन यह कुछ क्रिटिकल कंडिशन ऐसी हुई कि सारे प्रियास करने के बादू, सारे दोगाने के बादू, उसको बचाने सके। अच्छा सर इसमें जाज बगएरा को कोई अदिश बारी जी हाफिश भी मैंने इसमें जो है कि आपनेशन के बाद या पनेशन दौरान कोई ना परवारी हुई है या नहीं हुई है इसके लिए एक चांस सबित मैंने जो है सुभाई गठित कर दिया है और बेखोसी वीवार क अच्छा था मही अदुभाग के एचोडी को जो है इसमें तलब किया और तीन सदस्ची टीम बनाई गए चांच के लिए तो इसको भी दो बज़े की दिमनें उनको बलाया सबू को इसमें और चोबिस गंटे के अदर रिकोर्ट है ना देखते है उसमें क्या बच्चा साई बच्चा है कीतने समय तक जीविल लगा था ना बच्चाल की तोड़े समय तक बताया गया है लिकिन उसकी वीजर भी ना बनाई गए जैज़े ना टैरिके इसमें भी तो इसम्तिम रिकोर्ट है आरफों क्लें पीज़े सॉश्चिट झाल झाल